हम लोग दिखते है यलो कलर की स्कूल गाड़ी आती है यहना ड्राइवर अंकर भी बुलाने के लिए देते हैं ओ बेचे आजाओ आजाओ पटापट आजाओ चलो very good now look at here some question is given can you ride on bicycle if yes who taught you to ride इसके अंदर आपको ये लिखना है कि क्या आपको cycle चलाना आता है अब आप four standard में पढ़ रहे हो cycle चलाने तो आती ही होगी है ना बहुत सारे बच्चे होंगी जिसको cycle नहीं आती हो okay no problem तो आपका answer आएगा yes yes sir हमें cycle चलानी आती है then you have to write down the name of the person would teach you to ride a cycle आपको cycle चलाने के लिए किसने सिखाया है that you have to write down here very next question how many children come on bicycle to your school आपके स्कूल में भी बहुत सारे बच्चे साइकल लेके आते हैं आपके स्कूल के बाद में जो पार्किंग रहा वहाँ पे आपने देखा होगा कि बहुत सारी साइकल पड़ी है है ना तो आपको सेट वहाँ पे number लिखने है you have to write down the number कि कितने बच्चे साइकल लेके आते है now look at the picture very nice picture my school my school when we are living very far from the school यानि कि जो लोग तनकला में रहते है गरुड़ सवर रहते है है ना वो हमारी स्कूल से करीबन 10-15 किलोमेटर पर दूरी पर है गरुड़ सवरे करीबन 3-4 किलोमेटर पर दूरी है तो वो लोग किस में आते जाते होंगे या रिक्षा वाले अंकल very good कहीं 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 के parents रखने के लिए आते हैं ओके तो is your school near your home or far away here you have to write down the distance or you can say that आपकी स्कूल नजदिक है कि दूर है मान लो जो बच्चे तनकला से आते हैं और जो बच्चे गरूरे स्वर से आते हैं they can write down my school is far away हमारी school थोड़ी दूरी पर है है ना now very next question does your school providing the kin of facility if yes then in what vehicle do you go to the school अच्छा यदि आपकी school इस प्रकार की कोई facility provide करती है like a van रिक्षा school bus school van है ना तो आपको लिखना है yes and आप लोग किस में आते हो उसके बारे में like a रिक्षा में आते हैं कभी school van में आते हैं जो तनकला से आते हैं they can write down we are coming through school van okay very good now next one can you think of place where none of this vehicle can reach are there such a place हमारे देश में ऐसे बहुत सारी जगा है जहां पे अभी पक्के रस्ते नहीं है and they do not have such path अट